ओम शांति, कैसे हैं आप सभी लोग? तो आज मैं जब evening walk पर तो आती हूँ हमेशा, और आज मैं आपको एक बुज़ुर्ग से मिलाऊँगी जो इक्यासी वर्ष के हैं और धोती कुर्ता पहनकर इतनी बढ़िया एक्सरसाइज करते हैं। मैं उनसे बहुत इम्प्रेस होती हूँ, उनको रोज़ देखती हूँ, तो आज मैं उनसे बात करूँगी।
साल के हैं आप? कितने साल के हैं?
आपको बोल दिया है इसलिए कह रहे हैं इक्यासी साल के हैं।
अरे वाह, अब वाला एक्सरसाइज करके दिखाओ, जो दिखाते हो वाला ऐसे करके।
हाँ क्या चीज़? वो तो कर लिया
हाँ, एक बार और करके दिखाओ। इक्यासी साल में देखो भाई, एक्सरसाइज देखो इनकी।
इधर आइए आइए।
हाँ करिए करिए,
आगे आइए। आगे चलिए।
आगे से लूँ। हम्म हम्म। वाह, कैसे मेंटेन करके रखते हो आप, हैं? कैसे कर लेते हो?
हाँ।
कैसे कर लेते हो?
क्या है?
मैं रोज देखती हूँ आपको, मैं रोज देखती थी।
हाँ।
उसके बाद और भी वीडियो बनाई थी मैंने इनकी, इन्होंने अपनी सारी बातें बताई, नेहरू गांधी सब कुछ और धोती कुर्ता की पूरी हिस्ट्री।
तो मैं रोज वॉक करती हूँ ना, तो मैं आपको देखती हूँ। तो फिर मैं सोच रही कि भाई
<laughs> लेकिन वाली वीडियो मैंने नहीं डाली क्योंकि इनके अंकल की आवाज़ बहुत कम आ रही थी। तो मैं घर आ गई तो घर में मैंने ये चॉपिंग का काम पारुल को दे दिया कि कटिंग एंड चॉपिंग करो। तो पारुल ने बहुत अच्छा ये कटिंग एंड चॉपिंग करके मेरे को दिया। और किसी को हस्बैंड ने कहा कि मैं कुछ खाऊंगा नहीं, तो बच्चों ने कहा कि हमारे लिए फ्रैंकीज़ बना दो, तो मैंने कहा ठीक है। तो फिर फ्रैंकीज़ बनाने के लिए मैंने थोड़ा हल्का सा ऑयल लिया और प्याज डाले, उसमें शिमला मिर्च डाली, जितनी भी सब्जियाँ होती हैं और पनीर के हल्के हल्के स्लाइस करे और बढ़िया से इनको सोते कर लिया। और उसके बाद उसमें सारे मसाले जो भी आपको चाहिए सब डाल लो, चाट मसाला, टमाटर, जो भी सब आपके पास वेजीज हो डाल के इसमें। और आप थोड़ा सा सोया सॉस, चिली सॉस और ये भी डाल सकते हो, मैंने नहीं डाला था, आप डाल सकते हो, बहुत अच्छा फिर चाइनीज़ स्टाइल बन जाता है इसको रोल बनाने के लिए। तो ये मेरा हो गया था। हल्का सा ही सोते करना है, सब्जियां क्रंची क्रंची रखनी है, बहुत ज़्यादा इसको गलाना नहीं है। तो ये मैंने बना लिया था। उसके बाद फिर मैंने बिल्कुल रोटी की, मतलब आटे का ये रोटी बनाई है, ताकि बाज़ार में तो मैदे का मिलता है ना, वो जो इसका होता है, तो मैंने आटे का बनाया एक बढ़िया, और पारुल ने और दोनों ने बहुत ही खुश होकर खाया। तो इस तरह से चीज़ें घर में बनाएंगे ना तो बढ़िया। ये जो शिमला मिर्च, आलू, टमाटर, ये ना मेरी बेटी तो बिल्कुल नहीं खाती है, लेकिन इस तरह से मैंने बनाकर दिया तो आराम से बहुत मज़े ले लेके खाया है इन्होंने। बस थोड़ी सी मेयोनीज़ वगैरह ये सब डाल दो, चाइनीज़ स्टाइल में बना दो और रोटी में ही रैप करके दे दो, बच्चे कितने खुश होकर खाते हैं। अदरवाइज़ तो हर चीज़ में रोना, सब्जी, टमाटर सब निकालती है पारुल तो, लेकिन आप अभी देखना कितना एंजॉय कर करके खाएगी। तो मैंने एक रोटी ऐसे पूरी गोल गोल जितनी बड़ी कर सकते हो आप कर लो, और इसको पराठे की तरह हल्के हल्का घी भी लगा देना है, सेक लेना है।
उसके बाद हम इसकी फिलिंग करेंगे। तो इसी तरह से मैंने दोनों रोटियाँ तैयार कर ली थी। मैंने कहा दो कर लेती हूँ धीरे धीरे काफ़ी रोटियाँ तैयार करके और फिर उसको पराठे की तरह हल्का हल्का सा ऑयल लगा दिया था मैंने। बच्चों ने बहुत मज़े से खाया था। तो मैं अंकल की बात बता रही थी। तो अंकल ने कह रहे थे मैं धोती कुर्ता ही पहनता हूँ और धोती कुर्ते में ही एक्सरसाइज करते हैं और ये नहीं कि एक दिन करते हैं, रोज़ करते हैं वो एक्सरसाइज। तो मैं पता नहीं कितने सालों से देख रही हूँ वहाँ पर। तो कोरोना के बाद मैंने कंटिन्यू एक्सरसाइज करने शुरू कर दी और मैं ओपन जिम भी करती हूँ वहाँ पर जब भी मेरे को टाइम मिलता है। तो ये देखिए मेरा एक ये तैयार हो गया। तो एक आधी तो पनीर खाता है, पारुल पनीर नहीं खाती। तो आधी के में मैंने पनीर डाल दिया और ये मेयोनीज़ डाल दी और पारुल ने अपना अलग तैयार किया था, उसने ये सॉस और उसका अलग मेयोनीज टाइप का बनाया था। तो ये मेरे आदि के लिए तैयार हो गया एक फ्रैंकी। और फिर पारुल ने क्या किया, <clears throat> बिना पनीर के ये लगवाई थी मेयोनीज़ प्लस सॉस को मिक्स करके एक बन जाता है। उसके बाद उसने बिल्कुल पनीर बना कर दिया था तो मैंने यही वेजिस उसमें डाल दी थी आराम से, जबकि कभी नहीं खाती है शिमला मिर्च और इस ऐसा करके दे दिया तो बढ़िया मज़े से खाया। यही चीज़ समझ नहीं आती मुझे बच्चों की कि इस तरीके से बाज़ार का रोल, वेज रोल, ये रोल, उसमें इतनी सारी सब्ज़ियाँ होती है वो सब खा लेंगे, लेकिन घर में सब चीज़ निकालते हैं बाहर। तो बस उनको खाने का किसी तरह से भी हेल्दी खिलाने का तरीका होना चाहिए तो इस तरीके से बना के दे दो तो खाएँगे तो सही कम से कम। तो बच्चों ने बहुत इंजॉय करके, ये देखो बच्चे सारे इंजॉय करके खा रहे हैं। वाह ये देखो वही सब्ज़ियाँ हैं जो बाहर निकालती है पारुल। देखो ये देखो आप देख सकते हो किस तरीके से खा रही है। ये वही टमाटर है, ये देखो। <laughs> ये वही टमाटर है जो उसने खा लिया, जो ये दाल में सब्ज़ी में बाहर निकालती है। तो इस तरीके से आप बढ़िया सा सौते करके सब्जियों में चाइनीज़ स्टाइल में बना के तो बच्चे अच्छे से खाते हैं। आप नींबू भी डाल सकते हैं इसमें। आप लोग ज़रूर ट्राई करना और किस किस ने ट्राई किया मुझे बताना और चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि मोटिवेशन मिलता रहे आगे वीडियोस बनाने का और इसी तरह से मेरे वीडियोस को देखते रहें।
आगे आप देख ही रहे हैं बच्चे कितना एंजॉय करके खा रहे हैं। तो वीडियो अगर किसी भी एंगल से पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और इस तरह से बना के अपने बच्चों को खिलाना, उनकी खुशी में ही हम सबकी खुशी है। Thank you so much.